हेलो फ्रेंड्स, मैं PRAVIN YADAV अपने चैनल PAVAN YADAV QUANT में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो हम देखेंगे आर्मी से रिलेटेड पूरा एक सेट जो आर्मी के जीडी या क्लर्क एग्जाम किसी के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इसमें हम मैथ सेक्शन, साइंस और जीके पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे, ठीक है। और काफ़ी ट्रिकी अप्रोच से सॉल्व करेंगे। इसके साथ साथ मैं crash questions भी बताऊंगा ताकि आने वाले एग्जाम में इससे crash questions बनते हैं उनको भी आप अच्छे से याद रखें, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। और अपने फ्रेंडों के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो लॉकडाउन में घर पर नहीं पढ़ पा रहे हैं तो वो ऑनलाइन पढ़ाई करके अपना करियर बना सकें। जिसके अंदर जुनून है वो आर्मी में, उसके लिए कोई भी रोक टोक नहीं है, वो पक्का उसका सिलेक्शन होना है। आर्मी उसके लिए बनी है, ये ऐसा समझ लिया अगर उसके अंदर जुनून है तो, ठीक है। हम देखते हैं, अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? क्या क्वेश्चन है? लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था, ठीक है। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था, ठीक है। तो ये हमें बताना है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ibrahim Lodi. कौन है? इब्राहिम लोधी, लोधी वंश का अंतिम शासक था, ठीक है। इससे आपको देखो मैं crash questions बताऊंगा सारे के सारे, जैसे आपको सब कुछ क्लियर हो जाए। बहलोल लोधी को जो था वो पहला शासक था। बहलोल लोधी ने मतलब लोधी वंश की स्थापना की, एक तरह से ऐसे कह सकते हो, ठीक है। कि अगर कोई क्वेश्चन बने कि लोधी वंश की स्थापना किसने की, तो वो की थी बहलोल लोधी ने, ठीक है। इसके बाद देखिए सिकंदर लोधी जो था, तो सिकंदर लोधी ने 1540 ईस्वी में 1540 ईस्वी में आगरा नगर की स्थापना की थी, ठीक है। सिकंदर लोधी ने आगरा नगर जो है स्थापित 1540 में, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको याद रखना है जो इब्राहिम लोधी, अभी हमारा जो आंसर है लोधी वंश का जो अंतिम शासक था, इसने 1526 ईस्वी में जो पानीपत की लड़ाई हुई थी उसमें ये हार गया था। बाबर के साथ इसका युद्ध हुआ था जिसमें बाबर विजयी हुआ था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। I hope अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक किस शहर में हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक किस शहर में हुई थी? Option A Calcutta, option B Bombay, option C Ahmedabad, option D Allahabad. तो इसका फ्रेंड राइट आंसर हो जाएगा option number B, option number B बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जो राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो पहली बैठक हुई थी वो बम्बई में हुई थी, ठीक है। देखिए इससे और भी क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है वो 28 से 30 दिसंबर को अठारह सौ पिचासी ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 28 से 30 दिसंबर अठारह सौ पिचासी ईस्वी को इसकी स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने। किसने? ए ओ ह्यूम, ठीक है, ए ओ ह्यूम, ठीक है।
स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम। तो कभी पूछा जाए क्वेश्चन कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी, तो ए ओ ह्यूम ने की थी। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। काफ़ी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, तो आप कॉपी पेन ले सकते हैं और इन क्वेश्चनों को लिख सकते हैं ताकि आने वाले समय में आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगे ये। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, याद रहे ये अध्यक्ष हैं और ये संस्थापक हैं। ए ओ ह्यूम संस्थापक हैं और व्योमेश चंद्र बनर्जी वो हैं, वो अध्यक्ष थे, ठीक है, प्रथम अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सुल्तान अजलन शाह कप किस खेल से संबंधित है? सुल्तान अजलन शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो ये है आपका हॉकी से संबंधित है। किससे? हॉकी से। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको खेल के जितने भी कप वगैरह हैं वो आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रकाश तरंगें किस प्रकार की तरंगें हैं, ये आपको बताना है। प्रकाश की जो तरंगें वो किस प्रकार की तरंगें हैं, ठीक है। तो देखिए जो प्रकाश की तरंगें होती हैं वो होती है अनुप्रस्थ तरंगें। कौन सी होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगें, ठीक है। और अब मैं अगर मैं बात करूं अनुदैर्ध्य तरंगों की, तो हमारी जो ध्वनि तरंगें होती हैं, ध्वनि तरंगें, तो ध्वनि तरंगें होती हैं वो अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, ठीक है। ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं। अब देखो मैं इसके अलावा कुछ और भी बताता हूँ आपको। जो प्रकाश है वो निर्वात में भी ट्रेवल कर सकता है, निर्वात में भी चल सकता है, ठीक है, निर्वात में भी चल सकता है। निर्वात जिसको वैक्यूम बोलते हैं, ठीक है। तो वैक्यूम जहाँ मतलब वायुमंडल वगैरह नहीं होता उसको निर्वात बोलते हैं। तो हमारा जो प्रकाश है वो वैक्यूम में भी जा सकता है, निर्वात में भी जा सकता है। और जो ध्वनि तरंगें हैं वो वैक्यूम में ट्रेवल नहीं कर सकती, ये निर्वात में नहीं जा सकती, ठीक है। ध्वनि तरंगें निर्वात में नहीं जा सकती, क्यों कि ध्वनि तरंगों के लिए कोई ना कोई माध्यम चाहिए, कोई ना कोई मीडियम चाहिए, ठीक है। आई होप क्लियर होगा अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ध्वनि तरंगें किस माध्यम में तेज चलती है, ये आपको बताना है। देखो ध्वनि तरंगों का आपने अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया कि ध्वनि तरंगों के लिए कोई ना कोई मीडियम चाहिए, और मीडियम जितना रिजिड होगा उतना ही साउंड को ट्रेवल करने के लिए अच्छा होगा, ठीक है। तो मीडियम जितना हार्ड होगा उतना ही अच्छा होगा। तो देखो ध्वनि तरंगों के माध्यम से सबसे तेज चलने वाले, तो सबसे तेज किसमें चलेगी? आयरन में, ठीक है। तो लोहा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गुलामगिरी के लेखक कौन थे? गुलामगिरी के लेखक कौन थे? Option A Ambedkar, option B Jyotiba Phule, option C Mahatma Gandhi, option D Periyar, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। गुलामगिरी की जो रचना की थी वो किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने, ठीक है, ज्योतिबा फूले ने। अब आपको एक कमेंट बॉक्स में मैं आंसर पूछ रहा हूँ आपको, वो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर देना है। ज्योतिबा फूले ने आ, किस संस्था की स्थाप-, स्थापना की थी? मतलब ये किसी संस्था के, जैसे आपने सुना होगा आ, कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राममोहन राय ने। ऐसे ही आ, ये भी किसी के स्थापना इन्होंने की है, तो उस संस्था का नाम लिखना है आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? ऑप्शन ए इक्कीस मार्च, ऑप्शन बी तेईस सितंबर, ऑप्शन सी इक्कीस जून, ऑप्शन डी बाईस दिसंबर। राइट आंसर चूज कीजिए। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि आपने खुद कितने क्वेश्चन जीएस के जो हैं वो कर पाए, ठीक है। ये आपको लिखना है कि कितने सही हुए, आपको जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड बाईस दिसंबर। बाईस दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। एक और चीज़ ध्यान दीजिए, इसी बाईस दिसंबर को अगर मैं दक्षिणी ध्रुव की बात करूं, दक्षिणी गोलार्ध की बात करूं, सॉरी दक्षिणी गोलार्ध की बात करूं, तो दक्षिणी गोलार्ध में यही बाईस दिसंबर सबसे बड़ा दिन होता है। समझ पा रहे हो? crash question का ध्यान रखना, ये सारे क्वेश्चन आपको लिखने होंगे कि जो उत्तरी गोलार्ध में यही बाईस दिसंबर सबसे छोटा दिन होता है, जबकि यही बाईस दिसंबर दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वर्ल्ड की सबसे गहरी झील कौन सी है? ये आपको बताना, वर्ल्ड की सबसे गहरी झील कौन सी है? Option A Titicaca, option B Victoria, option C Baikal झील, ऑप्शन डी मृत सागर झील, ठीक है, मृत सागर है ये। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा बैकाल झील। क्या हो जाएगा? बैकाल झील। ये बैकाल झील जो है वो वर्ल्ड की सबसे गहरी झील है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए टिटिकाका, ये टिटिकाका जो है ये अमेरिका की है और ये सबसे ऊंची झील है, विश्व की सबसे ऊंची, विश्व की सबसे ऊंची है ये, ठीक है। वैसे मैं आ, आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो, मैंने सारी नदियों का एक पीडीएफ बना दिया है कि कौन बड़ी है, कौन छोटी है, कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी है, किसको आ, क्या उपनाम है किसी का, वो सारा कुछ इसमें दे रखा है मैंने। तो आप डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ से आप पूरा का पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और इनको याद रखना होगा, ठीक है। विक्टोरिया झील जो है वो अफ्रीका की झील है, ठीक है। विक्टोरिया झील अफ्रीका की सबसे बड़ी, अफ्रीका की सबसे बड़ी है, ठीक है। ऐसा सब कुछ उसमें पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, ठीक है। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील, ठीक है। और मृत सागर ये डेड सी है, ठीक है। इसमें इसको मृत सागर क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा सॉल्ट है, ठीक है। मृत, मृत सागर है इसमें एक तरह से, आ, इसमें मछलियाँ वगैरह नहीं रहती है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? ऑप्शन ए चुनाव आयोग, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन डी संसद। ये पॉलिटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, ऐसा समझ लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी मामले भेजे जाते हैं उच्चतम न्यायालय के पास, ठीक है। अगर राष्ट्रपति के चुनाव से कोई आ, आ, शिकायत आती है तो उसकी सारी शिकायत हम उच्चतम न्यायालय में, हम तो नहीं सही, इसका जो भी मामला है अगर राष्ट्रपति में कोई चुनाव में कोई दिक्कत आ रही है तो वो उच्चतम न्यायालय के पास भेज दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति।
क्या हो जाएगा? उपराष्ट्रपति। तो भारत का जो राष्ट्रपति है वो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन कौन सा है? जनता जिसको निर्वाचित करती है, प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करती है, वो कौन सा सदन है इसमें? राज्यसभा, लोकसभा या दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है वो लोकसभा चुना जाता है, ठीक है। लोकसभा को ये भी ध्यान रहे, कभी क्वेश्चन बन सकता है कि निम्न सदन किसे कहते हैं, उच्च सदन किसे कहते हैं। तो निम्न सदन जो है वो लोकसभा को कहते हैं और उच्च सदन राज्यसभा को कहते हैं, ठीक है। निम्न सदन किसको कहते हैं? लोकसभा को। और इसके लिए आर्टिकल 81 है, कौन सा है? आर्टिकल 81, और इसके लिए आर्टिकल 80, ठीक है। अब मैं बात करूं अगर संसद की, किसकी? संसद की, तो ये आता है हमारा 79 आर्टिकल में। आर्टिकल नंबर 79 है वो संसद के लिए है, ठीक है। और निम्न सदन बोलते हैं 81 आर्टिकल है, उच्च सदन बोलते हैं आर्टिकल 80 है, ठीक है। ठीक है, सब कुछ क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? Option A Leeuwenhoek, option B Robert Hooke, option C Robert Koch, option D Louis Pasteur. इसका फ्रेंड राइट आंसर हो जाएगा option number A, Leeuwenhoek ने जीवाणु की खोज की थी, ठीक है। इसके साथ साथ आपको ये बताना है कि कोशिका की खोज किसने की थी। कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दें, कोशिका की खोज किसने की थी, कोशिका की खोज किसने की थी, ठीक है। कोशिका की खोज, कोशिका की खोज किसने की थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एपीकल्चर किससे संबंधित है? एपीकल्चर किससे संबंधित है? देखिए फ्रेंड्स, एपीकल्चर जो होता है वो मधुमक्खियों से संबंधित होता है। किससे? मधुमक्खियों से संबंधित, मधुमक्खियों से संबंधित होता है एपीकल्चर, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन कुछ थोड़ा ट्रिकी बनाया गया है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, शहद, क्योंकि मधुमक्खियों से रिलेटेड है शहद और इसी से रिलेटेड हो जाएगा एपीकल्चर, ठीक है। अगर मैं बात करूं रेशम की, तो रेशम उत्पादन को बोला जाता है सेरीकल्चर। क्या बोला जाता है? सेरीकल्चर। तो आगे किसी एग्जाम में पूछा जाए बाय the way तो आप इसको बता सकते हो, ठीक है। सेरीकल्चर जो होता है वो होता है रेशम से उत्पन्न, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। समुद्र की गहराई मापने वाला उपकरण क्या होता है? जिससे समुद्र की गहराई मापते हैं उसका यंत्र का नाम बताइए। तो ऑप्शन ए हाइड्रोमीटर है, ऑप्शन बी फैथोमीटर है, ऑप्शन सी एनिमोमीटर है, ऑप्शन डी हाइग्रोमीटर है। राइट आंसर चूज कीजिए अपना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फैथोमीटर। तो फैथोमीटर जो होता है वो समुद्र की गहराई मापता है, ठीक है, फैथोमीटर। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं हाइड्रोमीटर की, तो ये हाइड्रोमीटर जो है ये जल घनत्व मेजर करता है। क्या करता है? जल घनत्व, ठीक है। वाटर डेंसिटी, वाटर डेंसिटी आपका मेजर करता है, जल, जल घनत्व करता है, हाइड्रोमीटर बोलते हैं इसको। अगर मैं बात करूं हाइग्रोमीटर की, तो हाइग्रोमीटर होता है जो वातावरण में जो नमी होती है ना, वातावरण में नमी, उसको मेजर करता है, जिसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं, ठीक है। ह्यूमिडिटी वातावरण में जो होती है उसको मेजर करता है हाइग्रोमीटर, ठीक है।
आपको फ्रेंड कमेंट बॉक्स में बताना है कि एनिमोमीटर का क्या उपयोग होता है और एनिमोमीटर किसके लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपके लिए मैं होमवर्क सा दे रहा हूँ एक तरह से, तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है कि यह एनिमोमीटर किसके लिए यूज़ किया जाता है, किससे क्या मेजर करते हैं इससे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सारे crash क्वेश्चनों को आपको कॉपी पर उतारना है, जिससे आगे कभी कोई क्वेश्चन आपका एग्जाम में गलत नहीं हो, ठीक है। आप पूरे के पूरे अगर फिफ्टी मार्क्स का है तो आप अप्रॉक्स फोर्टी मार्क्स ला पाएँ, ठीक है। आसमान का रंग नीले होने का क्या कारण है? आसमान का जो रंग नीला होता है उसका क्या कारण है? ऑप्शन ए परावर्तन, ऑप्शन बी अपवर्तन, ऑप्शन सी प्रकीर्णन, ऑप्शन डी निर्वर्तन। ये निर-, निर्वर्तन तो छोड़ ही दो, है ना, सब लोग जानते होंगे, ये तो नहीं हो सकता आंसर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर सी प्रकीर्णन। प्रकीर्णन के कारण ही आसमान का रंग कैसा दिखाई देता है हमें? नीला दिखाई देता है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं अपवर्तन की, तो अपवर्तन क्या होता है? अपवर्तन जैसे अगर देखा होगा किसी बाल्टी में अगर पानी भरा हुआ है, उसमें अगर मैं कोई कॉइन डाल देता हूँ, ठीक है, अगर कोई मैंने कॉइन डाल दिया तो ये कॉइन कुछ ऊपर उठा हुआ दिखता है, ठीक है, ठीक है, ऊपर ऐसा वाकई होता नहीं, लेकिन हमें कुछ दिखाई देता है, अपवर्तन के कारण ही दिखाई देता है, ठीक है। तो कभी पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो उसको याद रहे। इसके साथ साथ देखा होगा तुमने, अगर कोई पानी में हम कोई लकड़ी डालते हैं, अगर कोई पानी में हम लकड़ी डालते हैं तो वो थोड़ी टेढ़ी सी दिखाई देती है, टिल्ट दिखाई देती है, ठीक है। तो इस टिल्ट का कारण भी प्रकाश का अपवर्तन है, ठीक है। तो कभी फ्यूचर में अगर कोई क्वेश्चन बने तो आपको याद रखना है इस चीज़ को, ठीक है। ध्यान से हम पूरा वीडियो देखेंगे, ठीक है। अगर वीडियो समझ में ना आए तो आप वीडियो को दोबारा से देख तक, देख सकते हैं और कॉपी पेन पर सारे क्वेश्चन लिख सकते हैं अगर चाहो तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कपूर के टुकड़ों का जल की सतह पर नाचना किस घटना पर आधारित है? जो कपूर के टुकड़े होते हैं वो जल की सतह पर नाचते हैं, ठीक है, जल की सतह पर नाचते हैं, उसका क्या कारण है, ठीक है। तो ये होता है पृष्ठ तनाव के कारण, ठीक है, सरफेस टेंशन, जिसको सरफेस टेंशन बोलते हैं, इसी के कारण कपूर के टुकड़े नाचने लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हीमोग्लोबिन में धातु होती है, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो I hope काफ़ी लोगों को ये क्वेश्चन पता होगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। आयरन की वजह से हीमोग्लोबिन में जो होता है ना वो क्या पाया जाता है, आयरन, ठीक है। और हमारे जो ब्लड का रेड कलर होता है, ब्लड का जो रेड कलर होता है, ब्लड का, हमारे ब्लड का जो रेड कलर होता है वो भी हीमोग्लोबिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण हमारा रेड कलर होता है ब्लड का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी कृषि, ऑप्शन डी शिकार। बताइए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यापार, ठीक है। क्योंकि देखो अंग्रेज लोग जो सिंधु सभ्यता थी उस टाइम में लोगों के घर जो बने होते थे वो ईंट के बने हुए होते थे, ईंट के बने हुए थे, और सारी की सारी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, ठीक है, नागरीय सभ्यता थी, ठीक है, नगरीय सभ्यता थी, नगरी सॉरी, ठीक है, नगरीय सभ्यता थी, ठीक है, नगरी सभ्यता थी। और इसी से आ, पता लगता है कि ये अंग, ये सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार करते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है? Option A George Yule, William Weder, A O Hume, Rabindranath Tagore. तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, A O Hume. A O Hume को ही हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। और इन्होंने क्या, ये इन्होंने किसकी स्थापना की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी और इन्हीं को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? Option A Robert Peary, option B Amundsen, option Tasman, option D John Cabot. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number A Robert Peary. Robert Peary ने उत्तरी ध्रुव की खोज की थी। इसके साथ साथ आपको याद रखना है जो दक्षिणी ध्रुव की खोज की थी, किसकी? दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव साउथ पोल, साउथ पोल की जो की थी वो की थी एमंडसन ने, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना। अभी आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? अभी ये बताना है आपको भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है। Option A S A Bobde, option B Sukumar Sen, option C Manoj Naravane, option D Rajiv Mehrishi. बताइए फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, I hope आप लोगों को पता होगा, ये करंट का क्वेश्चन है, करंट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, S A Bobde, ठीक है। और ये हमारे फोर्टी सेवन्थ नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, ठीक है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन से नंबर के? फोर्टी सेवन्थ नंबर के हैं जस्टिस बोबडे। इनका पूरा नाम है शरद अरविंद बोबडे, ठीक है। ये पूरा नाम है इनका, फोर्टी सेवन्थ है। इसके साथ साथ आपको मैं बात, बात करूँगा अगर सुकुमार सेन की, तो पहले मुख्य चुनाव आयुक्त तो सुकुमार सेन थे, ठीक है। पहले हमारे जो चुनाव आयुक्त थे वो कौन थे? सुकुमार सेन, ठीक है। नेक्स्ट, और इसमें मनोज नरवाड़े जो हैं, मनोज नरवाड़े वो हमारी थल सेना के अभी प्रमुख हैं। मनोज नरवाड़े थल सेना के प्रमुख हैं, जो अभी इनसे पिछले जो रिटायरमेंट हुए थे 31 दिसंबर 2019 को बिपिन रावत, उनके जगह इन, उन्होंने स्थान लिया है। बिपिन रावत को अब सीडीएस का chief of chief of defence staff बना दिया। क्या? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है। वो कौन बना दिए हैं? बिपिन रावत। तो बिपिन रावत को सीडीएस मतलब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बना दिया गया, ठीक है। मनोज नरवाड़े अभी हमारे थल सेना के प्रमुख हैं, आर्मी के चीफ हैं, ठीक है, मनोज नरवाड़े। और राजीव महर्षि हमारे क्या हैं? भारत के महान्यायवादी, ठीक है, जिसको कैग बोलते हैं, ठीक है। तो कैग जो राजीव महर्षि हैं, ठीक है, राजीव महर्षि कैग हैं, ठीक है।
शायद हिंदी में मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ, वैसे शायद राजीव महर्षि को क्या बोलते हैं, ठीक है, कैग ही बोला था, ठीक है, कैग यही है भारत का महान्यायवादी, ठीक है। मनोज नरवाड़े कौन है? थल सेना प्रमुख, ठीक है। आई होप चारों ऑप्शन क्लियर हैं इसके, लेकिन इसका राइट आंसर अभी फिलहाल क्या है, ऐसे बोबड़े जो हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, फोर्टी सेवन्थ नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मायोपिया से क्या तात्पर्य है? मायोपिया, तो मायोपिया बोलते हैं हम निकट दृष्टि दोष को। निकट दृष्टि दोष का दूसरा नाम है मायोपिया, ठीक है, मायोपिया। अब देखिए दोनों दो चीज़ मैं बताता हूँ, दूर दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष होते क्या हैं। आँख के दोनों रोग हैं ये। निकट दृष्टि दोष में निकट वाले में क्या होता है कि निकट वाली स्पष्ट दिखाई देती हैं, निकट वाली स्पष्ट दिखाई देती है निकट वाले में, और दूर वाले में दूर की स्पष्ट दिखाई देते हैं, दूर की स्पष्ट दिखाई देती हैं, पास की स्पष्ट नहीं दिखाई देती। इसमें निकट वाली स्पष्ट दिखाई देती है और और दूर की नहीं दिखाई देती। देखो जो दोष है वही वाली दिखाई देती है स्पष्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा है मैथ से रिलेटेड क्वेश्चन। कितने वर्षों में तीन हज़ार रुपये का साधारण ब्याज बारह परसेंट वार्षिक दर से एक हज़ार अस्सी हो जाएगा? ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। देखो किस टाइप से इसको सॉल्व करना है आप लोगों को। कितने वर्ष में तीन हज़ार रुपये, ये मूलधन दे रखा है, ये रेट दे रखा है और ये ब्याज दे रखा है। ब्याज का फॉर्मूला आप लोग जानते हो, ब्याज एस आई, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट, ब्याज बराबर मूलधन, मूलधन को मैं प्रिंसिपल पी मान लेता हूँ, मूलधन गुणा दर को मैं आर मान लेता हूँ, गुणा समय को मैं टी मान लेता हूँ और अपॉन में हंड्रेड। अब क्या करना है, सिंपली आपको वैल्यू रखनी है। ये हमें दे रखा है इतना, ठीक है, ये रखना है यहाँ पे, प्रिंसिपल रखना है इस जगह, ठीक है, रेट ये दे रखा है और टाइम आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो मैं अभी आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ इसको। देखो ये लिखा ब्याज, ठीक है, और ये मूलधन लिखा, दर लिखा, टाइम तो पता नहीं है तो इसको टी मान लेते थोड़ी देर के लिए, ये हंड्रेड, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे दोनों जीरो, ठीक है, दो जीरो कैंसिल आउट। और देखो ये चीज़ इधर आएगी ना तो ये भी कैंसिल आउट होती है सामने से, जीरो कट जाएगा। यहाँ तीन बचा है ना, अब मैं बारह से काट सकता हूँ, देखो बारह निम्मे एक सौ आठ, नौ बार कट गया, और तीन से भी कट जाएगा नौ तीन बार, तो टोटल हमारा टाइम कितना आ गया, तीन वर्ष। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आई होप काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो आप वीडियो को एक बार दोबारा से देख सकते हैं, ठीक है। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए वो यूट्यूब पर फ्री में अपना ये अपना सारे वीडियो देख सकते हैं और आर्मी से रिलेटेड जो उनका करियर है उसको बना सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अगर उनके अंदर जुनून है तो वो पक्का अपना करियर बना सकते हैं और आर्मी की जॉब ले सकते हैं। कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है इसमें, काफ़ी अच्छी फैकल्टी मिलती है आर्मी के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी त्रिभुज के कोण three ratio four ratio five के अनुपात में है, तब इसका सबसे बड़ा कोण क्या होगा? I hope काफ़ी लोगों को पता होगा। अगर कोई त्रिभुज होता है, ठीक है, तो त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं और इसके त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? वन एट्टी, ठीक है, वन एट्टी होता है तीनों कोणों का योग। तो देखो ये भी तो तीनों कोण है, तीन चार पाँच। अगर मैं इन तीनों कोणों को जोड़ूं तो पाँच और चार नौ तीन बारह हो रहा है, तो ये भी तो तीनों कोण, और बारह कितने के बराबर होना चाहिए? एक सौ अस्सी के बराबर होना चाहिए। बारह बराबर एक सौ अस्सी हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, हमें बताना है इसमें सबसे बड़ा कोण, तो सबसे बड़ा कोण क्या होना चाहिए? इसकी ये पाँच वाला, ठीक है, छोटा होगा तो तीन वाला होगा, ठीक है, तो सबसे बड़ा अभी बताना है पाँच वाला, ठीक है। तो पाँच वाले के लिए मैं लेके चलूँगा, अगर बारह बराबर एक सौ अस्सी के तो पाँच बराबर क्या होगा ये बताना है। तो देखो ये एक सौ अस्सी यही लिखा रहने देते हैं, और जो बारह था वो आ जाएगा नीचे, ठीक है, और ये इधर पहुंच जाएगा पाँच, ठीक है। तो बारह से अठारह कितने बार कटेगा? देखो बारह कम बारह कितना बचा? छः बचा ना, अठारह, तो छः हो जाएगा यहाँ साठ हो जाएगा, बारह पंजे साठ ही पूरा कैंसिल आउट हो गया। पंद्रह की गुणा पाँच से कर दोगे तो पंद्रह पाँच कितना हो जाएगा? पचहत्तर, पंद्रह पाँच पचहत्तर। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सेवेंटी फाइव डिग्री का सबसे बड़ा एंगल होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसी, यदि किसी वस्तु के क्रय तथा विक्रय मूल्य का अनुपात दस अनुपात ग्यारह हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा, ठीक है। देखो चाहे लाभ हो या हानि हो, हमेशा बेस हम क्रय मूल्य को मानते हैं। किसको मानते हैं? क्रय मूल्य को, ठीक है। तो देखना इसमें क्रय मूल्य कितना दे रखा है? दस, और विक्रय मूल्य कितना दे रखा है? ग्यारह। तो देखो हमने क्रय मूल्य को बेस मानते हैं हमेशा, चाहे लाभ हो चाहे हानि, दस। अब एक बार देखो दस वाली चीज़ अगर ग्यारह में सेल कर रहे हो तो कितने रुपए का लाभ हो रहा होगा? एक रुपये का। जो लाभ होता है या हानि होता है उसको ऊपर लिखते हैं और परसेंटेज में निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीपल कर देते हैं। एक तो कुछ नहीं कर पाएगा, देखो दस से एक जीरो कट जाएगा, ये कट गया, तो क्या बचा? टेन। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, टेन परसेंट का उसे प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आर्मी में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, आप लोगों को बस थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए और पेपर को आराम से माइंड सेट से करें, ठीक है, ताकि आप सफल होके पहली बार में ही निकल जाएं, ठीक है। आपको अगर आर्मी की जॉब लेनी है तो आपको पेशेंस और धैर्य से सारे क्वेश्चन करने हैं, जल्दी में नहीं करना है, क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए एक भी, ठीक है। हमारा क्वेश्चन है प्रथम सौ धन पूर्णांकों का औसत क्या होगा। देखो सौ धन पूर्णांकों का औसत, औसत निकालने के लिए देखो सबसे पहले मैं बात करूं, देखो पहला हो जाएगा वन, फिर होगा टू, फिर थ्री, और ऐसे कर करके यहाँ पे लास्ट में कहीं हंड्रेड हो जाएगा, ऐसे ही होगा। अब देखो एक तो तरीका ये होता है औसत कैसे निकालते हैं कि सभी नंबरों का टोटल करके जितने नंबर हैं उससे डिवाइड कर देना। तो क्या करोगे आप, एक प्लस दो प्लस तीन इनको जोड़ोगे हंड्रेड तक, इसके बाद हंड्रेड नंबर है तो हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे, फिर जो आंसर बनेगा वो आ जाएगा। लेकिन ये काफ़ी लंबा प्रोसेस होगा, शायद हो सकता है आप लोग ना कर पाओ, या फिर इसको ऐड करने का भी तरीका होता है, वो समांतर श्रेणी में आपने देखा होगा, ठीक है, वो काफ़ी लेंदी पड़ जाएगा, या फॉर्मूला मैं बता दे रहा हूँ कैसे जोड़ते हैं। N N plus one upon two, इससे सारे जोड़ लेते हैं, ठीक है। जैसे एक से लेकर सौ तक के तो एन यहाँ पे सौ हो गया, तो एन एन प्लस वन बट्टे दो से ऐड भी कर सकते हैं। अगर बाई the way ऐसा कोई सिचुएशन पड़ जाए तो आप फॉर्मूला याद रखना एन एन प्लस वन बट्टे दो। अभी मैं इसके औसत के बारे में बात करूँ तो कैसे निकालते हैं औसत, देखो ध्यान से, काफ़ी ईजी तरीके से हम निकालेंगे। तो पहला नंबर एक है और लास्ट नंबर की बात करूँ मैं तो सौ है। देखो इन सब नंबरों में डिफरेंस सेम आ रहा है, समझ पा रहे हो। देखो एक से दो हुआ तो एक का डिफरेंस, दो से तीन तब भी एक का डिफरेंस, चार, ऐसे करके एक का डिफरेंस। अगर डिफरेंस सेम हो तो पहला नंबर और लास्ट नंबर, लास्ट नंबर और पहला नंबर दोनों को जोड़ के और दो से भाग दे देते हैं, क्योंकि दो नंबर है ना तो दो से भाग दे देते हैं। तो सौ में अगर एक जोड़ोगे तो एक सौ एक हो जाएगा क्या, और एक सौ एक में अगर दो से भाग दोगे, दो से भाग देने का मतलब होता है उस नंबर का आधा करना एक तरह से, समझ पा रहे हो, दो टुकड़े करना उसके। तो एक सौ एक के टुकड़े करोगे तो देखो सौ के टुकड़े कर दो कितना हो गया पचास, और एक का टुकड़ा करोगे तो पॉइंट पाँच, ठीक है, एक का आधा होता है ना तो पचास पॉइंट पाँच, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। या आप भाग दे लो, देखो दो पंजे दस, ठीक है। अब एक में, अब देखो एक में दोगे तो पहले भाग जीरो हो जाएगा, फिर पॉइंट रखोगे तो फिर टेन हो जाएगा, तो टू फाइव जा टेन, तो फिफ्टी पॉइंट फाइव। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ आती होगी कि आप डिवाइड कर पाओगे, एक से एक में दो से भाग दोगे तो किस तरह से करोगे, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ मैं। पांच क्रमांकित संख्याओं का योग 420 है, तो तीसरी और पांचवी संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। आप देखिए इसके लिए भी हमें कोई ज़्यादा अप्रोच नहीं लगानी। देखो 420 है, इस 420 में मुझे 5 से भाग देना है, तो फाइव एट ज़ा फोर्टी, वन उठ चालीस, अब बचा दो, तो दो बचा तो यहाँ बीस हो जाएगा ना, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, अब पाँच चौके बीस, ठीक है, तो ये हो जाएगा एट्टी फोर। तो एट्टी फोर नंबर मेरा कितने नंबर है, पाँच है ना, तो एट्टी फोर यहाँ होगा, दो इधर होंगे, दो इधर होंगे, तो एट्टी फोर के बाद क्या आएगा, देखो पाँच क्रमांक आते हैं, तो एट्टी फोर के बाद यहाँ पे एट्टी फाइव आएगा, यहाँ पे एट्टी सिक्स आएगा, और इससे पहले एट्टी थ्री होगा, और यहाँ पे एट्टी टू होगा, ठीक है, ऐसे ही होंगे सारे नंबर, एट्टी टू होगा। अब देखिए क्या बोला है, तो तीसरी और पांचवी संख्या का योग, तो तीसरी संख्या क्या है, सॉरी तीसरी संख्या है पहली, दूसरी, तीसरी, तीसरी है एट्टी फोर प्लस पांचवी कितनी है एट्टी सिक्स, तो इन दोनों को जोड़ना है। तो देखो छः और चार दस हो जाएगा और आठ और आठ सोलह हो जाएगा, तो सोलह एक सत्रह, तो तीसरी और पांचवी संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। तो तीसरी कौन सी है? चौरासी से पहले तिरासी, तिरासी से पहले बयासी। तो तीसरी है चौरासी और पांचवी है छियासी। तो छः और चार दस का जीरो हो जाएगा, ठीक है, और आठ आठ सोलह एक सत्रह हो जाएगा। तो वन सेवेंटी, आई होप कुछ मिस्टेक है इसमें, तो वन सेवेंटी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन मिस्टेक है तो वन सेवेंटी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वन सेवेंटी। पाँच क्रमांक संख्याओं का योग चार सौ बीस है, तो एट्टी फोर के बाद आएगा एट्टी फाइव, एट्टी सिक्स, ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। वन सेवेंटी होगा, ठीक है, करेक्शन कर लेना, यहाँ पे वन सेवेंटी कर लेना, ठीक है, वन सेवेंटी टू के प्लेस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो व्यक्ति जिनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात दो है, जिसमें से एक दूसरे से पाँच वर्ष बड़ा है, तो छोटे व्यक्ति का आयु ज्ञात कीजिए। देखो तीन और दो में देखना कितना बड़ा है, कौन और कौन बड़ा है, आप लोग समझ पा रहे होंगे। देखो तीन और दो में कौन बड़ा है, बड़ा है ना कितना, एक बड़ा है, और वैसे बड़ा कितना है, पाँच वर्ष बड़ा है, तो एक बराबर कितने के, पाँच के। अब देखो तो छोटे व्यक्ति की आयु आती है, छोटा व्यक्ति कितना, दो का है ना, दो, जब एक बराबर पाँच के तो दो बराबर दस के हो जाएगा, क्या हो जाएगा ना, दस के, इसका मतलब उस छोटे व्यक्ति की आयु दस वर्ष है, ठीक है। अगर इसकी पूछता तीन वाली तो एक बराबर पाँच के तो तीन बराबर पंद्रह के, समझ पा रहे हो, एक बराबर पाँच के तो तीन बराबर पंद्रह के, पाँच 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 पंद्रह ऐसे करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक ट्रेन की लंबाई 315 मीटर है, वह एक सिग्नल को सात सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात कीजिए। किसमें ज्ञात करनी है, किलोमीटर प्रति घंटा में। अभी दे रख के मीटर और सेकंड में। तो पहले मैं चाल का फॉर्मूला जानता हूँ। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो पहले मैं चाल निकाल लेता हूँ कि कितनी आएगी चाल। चाल बराबर दूरी बटा समय, ये हमारा फॉर्मूला होता है। इसी फॉर्मूले को बेस मान के हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ। देखो तो चाल बराबर हो जाएगी, चाल को मैं ऐसे डिनोट कर लेता हूँ, स्पीड बराबर चाल बराबर दूरी, दूरी कितनी है तीन सौ पंद्रह बट्टे समय कितना है सात। तो इससे आंसर मेरा आएगा वो मीटर पर सेकंड में आएगा। किसमें आएगा, मीटर पर सेकंड, क्योंकि एक मीटर और सेकंड में दोनों दे रखे हैं इस वजह से। फिर इसको किलोमीटर प्रति घंटे बनाएंगे। तो पहले करते हैं, देखो सात का भाग दो, सात चौके अट्ठाईस, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, सात चौके अट्ठाईस और कितना है इकतीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, ठीक है, twenty nine, thirty, thirty one, three बचा तो थ्री बचा तो थर्टी फाइव हो जाएगा, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सात पंजे पैंतीस, तो पैंतालीस मीटर पर सेकंड आ गया। अगर बाई the way answer होता मीटर पर सेकंड में तो ये आंसर लगाते, लेकिन अब इसको किस में चेंज करना है, किलोमीटर प्रति घंटे में। तो देखो अब मैं बताता हूँ आपको किलोमीटर प्रति घंटे में कैसे चेंज करेंगे? तो पैंतालीस को किसमें जाना? किलोमीटर, बड़ा है ना तो ऊपर बड़ा। मैंने शायद ये कभी वीडियो में बताया हो, अठारह बट्टे पाँच और पाँच बट्टे अठारह का कॉन्सेप्ट। अगर देखो किलोमीटर में बनाना है तो ऊपर अठारह लोगे, क्योंकि किलोमीटर बना रहे हो, बड़ा बना रहे हो तो बड़ा ऊपर आ जाएगा। अगर मीटर में बना रहे हो तो छोटा वाला ऊपर आ जाएगा, ये नीचे चलाएँ, ठीक है। इस टाइप से याद रखना है आपको इस तरह से, ठीक है। पाँच से पैंतालीस को काटेगा नौ बार कटेगा ना, नौ बार कट गया। अब अठारह की गुणा सिंपलेस्ट नौ बार करनी है तो अठारह निम्मा एक सौ बासठ होता है, एट्टी नाइन या one sixty two. Option A आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आई होप क्लियर हो गया होगा। आ, पहले हमने क्या किया, इसमें मीटर और सेकंड में था तो पहले हमने स्पीड निकाल ली, तो स्पीड का फॉर्मूला होता है क्या, आ, दूरी स्पीड चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, ठीक है, चाल बराबर दूरी बटे समय, एस बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, इस फॉर्मूले से हमने निकाल लिया। लेकिन वो मीटर पर सेकंड में आई थी, तो मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करने के लिए हम अठारह बट्टे पाँच से गुणा कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पंद्रह व्यक्ति किसी काम को तीस दिन में कर सकते हैं, तो पैंतालीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे, ठीक है। पंद्रह व्यक्ति किसी काम को तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं, तो पैंतालीस व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे, ये आपको बताना। तो देखो इसके लिए सिंपलेस्ट फॉर्मूला है, क्या करना है, देखो पंद्रह व्यक्ति किसी काम को तीस दिन में सॉल्व करते हैं, ठीक है, तीस दिन में समाप्त करते हैं, तो उसी काम को पैंतालीस व्यक्ति कितने दिन में, चलो दिन के लिए मैं मान लेता हूँ डी यहाँ पर डिनोट कर लेता हूँ। अब देखो क्या चीज़ है, कोई भी चीज़ हो वो गुणा में होगी, अगर उसको दूसरी तरफ ले जाते हो भाग में जाती है, ठीक है। तो सिंपलेस्ट भाग होना है, तो देखो पंद्रह से मैं डायरेक्टली काट सकता हूँ, क्यों मैं इस पंद्रह को उसके नीचे ले जाऊँ फिर कहीं जाके काटूँ, तो हम डायरेक्टली समझ पा रहे हैं कि तो पंद्रह को इधर लाओगे फिर कहीं काटोगे, इससे अच्छा डायरेक्टली काट दो, तो पंद्रह तिया पैंतालीस। अब देखो ऐसे ही तीन को इधर इसके नीचे लाओगे, इससे अच्छा डायरेक्टली काट दो, तो तीन से तीस कितने बार कटेगा, दस बार, ठीक है। तीन से तीस कितने बार कटेगा, दस बार कटेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दस दिन में समाप्त कर देंगे अगर पैंतालीस व्यक्ति हैं तो, ठीक है। अगर पंद्रह व्यक्ति थे तो तीस दिन में कर रहे थे, अब पैंतालीस हो गए, ठीक है। वैसे भी समझ पा रहे होगे, देखो पंद्रह का बिल्कुल तीन गुना है ये, तो तीन, तीन गुने पहले कर देंगे तो तीन का भाग दे देंगे इसमें, ठीक है। या ये फॉर्मूले वाइज लगा सकते हैं, पंद्रह व्यक्ति तीस दिन में तो पैंतालीस व्यक्ति कितने दिन में, फिर भाग देना है सिंपलेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा रीजनिंग से रिलेटेड है थोड़ा, ठीक है, ट्रिकी अप्रोच बताएंगे हम इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं। ए बी की बहन है, बी की शादी डी से हुई है और बी और डी की पुत्री जी है, जी का ए से क्या संबंध है।
किसका? जी का ए से क्या संबंध है, ये आप लोगों को बताना है। तो देखो ए बी की बहन है, बहन होगी तो एक ही एक लाइन में बनाते हैं बहन वगैरह के लिए, ठीक है, ये रिलेशन होता है हमारे। हम पहले इसको सी कहेंगे पहले किस टाइप से, ठीक है। तो ए बी की बहन है, ए बी की बहन है, मतलब ए बहन है, बी का तो पता नहीं कौन हो सकता है, भाई भी हो सकता है। ए बी की बहन है। इसके बाद देखिए बी की शादी डी से हुई है, बी की शादी हो गई, देखो पति पत्नी के लिए मैं ऐसा साइन कर देता हूँ। बी की शादी किससे हुई है? डी से हुई है। अभी ये पता नहीं हमें इन दोनों में से कौन पति है कौन पत्नी है, ये नहीं पता, लेकिन फिर भी चलते हैं आगे। बी और डी की पुत्री जी है, बी और डी ये दोनों पति पत्नी, लेकिन पता नहीं कौन क्या है। इन दोनों की पुत्री कौन है? जी, तो पुत्री यहाँ पे मैंने बना दी, ये पुत्री है जी, माइनस साइन से रिटर्न कर दिया फीमेल को, ठीक है, माइनस से ये रिटर्न कर दिया, ठीक है। इसके बाद आना जी का ए से क्या संबंध है, देखो ये इसका भाई या बहन हो सकती है कुछ भी, ठीक है। अगर भाई होगा ये, देखो अगर ये भाई होगा तो भाई की लड़की, भाई की लड़की होगी तो ये, ये बुआ होंगी ना, ये ए, देखो ये भाई की लड़की है, अगर ये भाई मानूँ तो, अभी तो पता नहीं कौन है, अगर मैं लेकिन इसको मैं भाई मान के चलूँ तो भाई की जो लड़की है तो ये इसकी भाई की बहन है, तो ये बुआ लगेगी ना, और बुआ लगेगी इसका मतलब ये क्या होगी, भतीजी। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ ये अगर भाई तो भाई बहन होती तो, तो बहन की लड़की, तो फिर इसमें मौसी आंसर आता, तो ऐसा कहीं आंसर ऐसा है नहीं, तो मैं मान सकता हूँ ये पक्का पक्का इसका भाई है और ये इसकी पत्नी डी है, ठीक है। ये भी पता लग गया मैं इससे, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन नहीं है ऐसा, तो अब मैं बोल सकता हूँ कि जो जी का ए से क्या संबंध है, मतलब सी वाले को छोड़ते हैं, ये बताते हैं जी है कौन, सी जिसके पीछे लगा है उसको छोड़ते हैं, तो ये बताना मैं जी है कौन, तो जी जो है वो भतीजी है एक ही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया हो तो लाइक करें, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो घर में बैठे हुए बोर हो रहे हैं और लॉकडाउन में उनकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है तो वो अच्छे से मैथ्स और जीके और सारे सब्जेक्टों की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा, और फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मेरे व्हाट्सएप पर सेंड कर सकते हैं, और अ-, अगर कोई और सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं कि मुझे किस पे वीडियो बनानी चाहिए और आपको किस तरह की वीडियो चाहिए, और ठीक है, धन्यवाद।